दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे मेष लव राशिफल अगस्त 2023। अगस्त का महीना आपके लिए कैसा रहेगा मेष राशि वालों, आपकी lovelife, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप के लिए क्या स्थिति दिखाता है अगस्त का महीना, आइए जानते हैं। दोस्तों आपका लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों जो गोचर में घटनाएं होती हैं, गोचर में जो बदलाव होते हैं, ग्रह गोचर परिवर्तन होते हैं, उनके आधार पर हम आपको बताते हैं कि आपकी लाइफ में क्या होने वाला है, चाहे वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव। हम आपको खुश करने के लिए कोई भी जानकारी नहीं देते हैं। अगर खुश करने के लिए जानकारी देते तो ये चैनल आज वन मिलियन क्रॉस कर जाता, बिल्कुल। इसलिए हम वो जानकारी देते हैं जो वाकई में ज्योतिष के अनुसार सही है, गोचर ग्रह गोचर के अनुसार सटीक है, वो जानकारी आपको देते हैं। फिर वो आपके साथ में मैच तभी करेगी जब आपकी ग्रह गोचर की स्थितियां, आपके वर्तमान में ग्रह गोचर की स्थितियां आपकी कुंडली से मैच होती हैं, तब वो आपके साथ बिल्कुल सटीक होती है। इसीलिए जो भी व्यक्ति नया हो और वो हमारी वीडियो को आगे देखना चाहता हो तो मैं एक बात हमेशा कहूँगा कि आगे वीडियो तभी देखें जब आप सच सुनने के आदी हों या सच आपको हजम हो जाता है। सच सुनने के बाद में आपको गुस्सा नहीं आता है, सच सुनने के बाद में उसे स्वीकार करने की क्षमता आपके अंदर है, तभी आप ये वीडियो देखें। आगे बढ़ेंगे और बताएंगे कि आपके लिए अगस्त का महीना क्या लेकर आ रहा है। और अगस्त में कर्क में शुक्र का प्रवेश होगा सात अगस्त को, ग्रह गोचर में ये बदलाव हैं और ये परिवर्तन बहुत ज़्यादा आपके लिए बहुत कुछ बदल देगा। सत्रह अगस्त को सिंह में सूर्य का प्रवेश होगा, अपनी स्वराशि के हो जाएंगे, पंचम में चले जाएंगे चतुर्थ से। और अठारह अगस्त को कन्या में मंगल यानी कि षष्ठम भाव में मंगल का गोचर होगा अठारह अगस्त से। क्या कुछ बदलेगा सब जानकारी आपको देंगे विस्तार से। अगर आप सिंगल हैं तो क्या स्थिति रहेगी, lovelife की क्या स्थिति रहेगी, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है तो क्या स्थिति बदलेगी, मैरिड लाइफ में क्या कुछ हो सकता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में कहाँ से क्या बदलेगा और कैसा आपके पार्टनर का स्वभाव रहेगा, इत्यादि चीज़ें आपको सब विस्तार से बताते हैं। और वीडियो के लास्ट में अब हम आपको उपाय भी बताते हैं और दूसरे चैनल पर करियर राशिफल भी देंगे अब अगस्त से।
तो उपाय भी जानेंगे लास्ट में, और लास्ट में सबसे खूबसूरत चीज़, सबसे खास चीज़, तीन राशियों के नाम। अगर उन तीन राशियों में से किसी एक राशि का पार्टनर आपका होता है तो आपके लिए निश्चित रूप से महीना लकी बन जाएगा। अब अगस्त है तो एक जानकारी आपको और दे देते हैं। इकतीस अगस्त तक आ, सावन का महीना भी चल रहा है। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे यहाँ पर हर सोमवार में रुद्राभिषेक किए जा रहे हैं आपके समस्या के लिए। तो आप चाहते हैं कि आप भी महादेव से प्रार्थना करें और महारुद्राभिषेक या रुद्राभिषेक करवा करके अपनी समस्या को पूरी तरह से समाप्त कर दें, भोलेनाथ को समर्पित कर दें। तो उसके लिए आप अपना नाम, गोत्र और मनोकामना जो समस्या है वो भेज करके, अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज करके साधारण या नमक चमक रुद्राभिषेक में कोई भी एक रुद्राभिषेक करवा सकते हैं किसी भी सोमवार को। तो इसकी बुकिंग के लिए आपको सिंपल व्हाट्सअप नंबर जो आपको स्क्रीन पर मिलता है, वीडियो में ही, कोई कमेंट बॉक्स में नहीं, जो वीडियो में ही आपको नंबर मिलता है उस नंबर पर आप संपर्क करिए। वहाँ पर ये नाम, गोत्र और अपनी समस्या भेज दीजिए। गोत्र नहीं भी पता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, नाम और समस्या भेज दीजिए और आप पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। तो आपका जब भी जिस सोमवार को रुद्राभिषेक किया जाएगा आपको डेट बता दी जाएगी और उसमें आपको वीडियोस और फोटोज़ भी मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे हम राशिफल की। सबसे पहले उनकी बात करते हैं जो लोग सिंगल हैं उनकी। अब जो बिल्कुल सिंगल हैं उनके लिए, जो बिल्कुल सिंगल हैं उनके लिए अगर देखा जाए तो यहाँ पर स्थितियाँ ये कहती हैं कि एक तो शुक्र जो कि आपके द्वितीय होते हैं और शुक्र की स्थितियाँ बदल रही हैं, शुक्र कर्क में वापसी कर रहे हैं। इससे ये स्थिति फिर से पता चलती है कि वो व्यक्ति जो आपके आपकी लाइफ में एक तरह से कभी टकराया था, आपको कभी मिला था एक दो दिन और आकर्षण हुआ था, आपका अटैचमेंट नहीं बन पाया था पर अट्रैक्ट हुए थे, उधर आपका मन गया था, ध्यान गया था। अब वो आपकी लाइफ में फिर से रिवर्स आएगा, वो आपको फिर से कहीं टकराएगा और अब आपको ये मौका मिल जाएगा, खास करके सात अगस्त से लेकर के पूरे महीने, कि आप उसे अपने दिल की बात कह सकें या उसके और क्लोज जा सकें। एक मौका आपको फिर से समय देने वाला है। और जो एक तरफा प्यार करते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा समय यहाँ पर दिख रहा है। जो एक तरफा प्यार करते हैं अच्छा समय, लेकिन पूरे महीने के लिए नहीं है, ये भी समझ लीजिए, पूरे महीने के लिए नहीं है ये अच्छा समय, खास करके महीने की शुरुआत से हो रहा है और वैसे सात अगस्त से और अच्छा हो जाएगा और ये लगभग अठारह अगस्त तक अच्छा ही रहेगा। अठारह अगस्त तक अच्छा ये रहेगा कि मंगल की वजह से एक तो एक तरह से वो व्यक्ति भी आपको इतना उम्मीद दिखाएगा, उम्मीद जताएगा कि हर तरीके से आपको लगेगा कि वो व्यक्ति आपसे इंटरेस्टेड है और वो आपको प्यार करेगा, वो आज नहीं तो कल मान जाएगा। और आप एक तरफा प्यार कर रहे हो। अगर कोई आपसे एक तरफा प्यार कर रहा है तो आप भी कहीं ना कहीं उसे उम्मीद देते रहेंगे, बहुत ज़्यादा इस तरीके की स्थितियां रहेंगी। आप कंफ्यूज भी रहेंगे अगर आपसे एक तरफा प्यार करता है कोई, लेकिन इमोशनल आप ज़्यादा से ज़्यादा होते जाएंगे उसके लिए और ज़्यादा अट्रैक्ट होते जाएंगे और ज़्यादा अटैचमेंट बढ़ता जाएगा आपका एक तरफा प्यार वाले लोगों के लिए। और ये स्थिति 18 अगस्त से इसलिए बदल रही क्योंकि मंगल जब षष्ठम में आएंगे तो ये थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम बढ़ा देते हैं, यानी कि कंपटीशन बढ़ जाएगा। हाँ, षष्ठम में मंगल कंपटीशन बढ़ाते हैं, यानी कि उसे आप तो थे ही एक तरफा प्यार करने वाले, अब कोई और भी आ जाएगा जो आपसे बेहतर होगा, तो कंपटीशन हुआ ना। तो आपको यहाँ पर हर चीज़ में अब थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है अगर उस व्यक्ति से हाँ करवानी है। लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो पॉइंट है कि अगर उस व्यक्ति का प्यार सच में पाना चाहते हैं तो जल्दबाजी मत कीजिएगा, बिल्कुल भी मत कीजिएगा। उसे जल्दबाजी नहीं पसंद होगी कि हाँ कीजिए ही कीजिए, आज ही हाँ कर दीजिए। ऐसी सिचुएशन में अगर गए तो दिक्कत हो जाएगी। मुझे लगता है कि इस मंगल की स्थिति में और शुक्र का रिवर्स होना ये भी दिखाता है कि वो व्यक्ति लौट कर आ सकता है उसकी लाइफ में जो कभी पहले था, उसका ब्रेकअप हो गया था। अब इसलिए एक तरफा प्यार आपका वो एक तरह से आपको भी अटेंशन मिली, आपको भी उसने प्रायोरिटी दी, इतना समय आपके साथ में एक तरह से स्पेंड किया। लेकिन स्थितियां ये अलग बन रही हैं जिसमें एक्स पार्टनर की वापसी ज़्यादा दिख रही है, उसकी लाइफ में एक्स पार्टनर वापस आ जाए और वो कंपटीशन फिर आपका बढ़ जाए। वो नहीं चाहता है कि एक्स पार्टनर के साथ में वो जाए, लेकिन उसका दिल तो वही है ना अभी भी, क्योंकि वो जल्दी किसी को छोड़ नहीं पाता है, उसकी ये प्रॉब्लम है। तो ये कहीं ना कहीं स्थिति रहेगी। फिर हम उनकी बात करते हैं जो लोग lovelife की हैं, यानी कि रिलेशनशिप में हैं, lovelife में, उनके लिए सूर्य का पंचम में आना, पंचमेश का पंचम में आना, और पूरी तरह से ये स्थिति इस चीज़ को तो दिखाती है कि पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट मिलेगा, आपकी फैमिली आपके प्यार को समझेगी, आपके प्यार को एक्सेप्ट करेगी और आपके पार्टनर के साथ में आपकी शादी की बात को भी एक्सेप्ट कर लेगी। थोड़े से आप अब कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि आपके पार्टनर lovelife में आपके पार्टनर जो हैं आपको बोल सकते हैं कुछ ऐसा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा आश्चर्यजनक हो और आपको बड़ा ही झटका लगे।
ऐसा कुछ जो आपने कभी भी उम्मीद नहीं की थी, क्योंकि आपने बहुत बार उन्हें ना, हाँ, हाँ, ना किया है और इसी के चक्कर में वो भी कंफ्यूज चल रहे हैं। और हो सकता है 18 अगस्त के बाद में आपको वो ये कोई समाचार दे दें कि अब उनकी लाइफ में कोई और है, या फिर वो कुछ ऐसा उलझा दें, ऐसा बोल दें कि अभी हमें और सोचना चाहिए और देखना चाहिए। फैमिली तैयार हो गई, अब सब कुछ क्लियर है, लेकिन अब उधर से कुछ ना कुछ ऐसा बोल दिया जाए जो आपके लिए आश्चर्यजनक हो कि जो व्यक्ति पहले इतनी जल्दी कर रहा था शादी करो करो करो, अब वो एकदम से रुक गया है। अब वो सोच रहा है कि टाइम मिल जाए, टाइम चाहिए, और ज़्यादा टाइम स्पेंड करना है, और ज़्यादा सोचना है, अभी इतनी जल्दी फैसला नहीं लेना है, ये सब सोचने लगेगा। तो इसमें आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन हकीकत ये होगी कि वो कोई ना कोई थर्ड पार्टी है जो उससे वो अट्रैक्ट हो रहा है, या अपना एक्स, उनका जो एक्स है उसके साथ में ही वो सोच रहा है कि बेहतर है उससे शादी हो जाए, तो उससे मौका मांगने के लिए कोशिश करेगी, वो करेगा। तो ये स्थिति कहीं ना कहीं lovelife की बनेगी, जिसमें मैं देख पा रहा हूँ कि बहस आप लोगों की बहुत हो रही है 18 अगस्त के बाद में। 18 अगस्त से पहले भी बहस तो होगी, कोई ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा स्थितियाँ अच्छी रहेंगी। आप दोनों के बीच में बहस तो होगी, लेकिन उस बहस में आपको वो नहीं लगेगा कि कोई तीसरा है, ये छोटी-छोटी बातों को लेकर के होगी। लेकिन जब 18 अगस्त के बाद में आपको एहसास होने लगेगा कि वाकई में कोई तीसरा व्यक्ति है, खर्चे भी आपके बहुत ज़्यादा होंगे 18 अगस्त तक उस व्यक्ति के लिए, आप बहुत खर्चे करने वाले हैं और आपका खर्चा होगा, उसके साथ में आपकी यात्रा भी हो सकती है। जब आपको ये थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम लगी तो आप यात्रा के लिए मन कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपका यात्रा का मन कर सकता है कि उसके साथ में मिला जाए। तो वो मिलने की जो आपकी स्थिति है वो आपको ख़राब और बहुत ज़्यादा शक करने वाली स्थिति है, या मिलने की स्थिति है वो ज़्यादा जिद करना, उसकी बहुत ज़्यादा प्रयास करना मिलने का, तो ये आप दोनों के बीच में संबंध और ख़राब कराएगी और झगड़े वाद विवाद और ज़्यादा बढ़ा देगी। lovelife की स्थिति यहाँ पर मिला जुला कर देखा जाए तो ख़राब ही है, क्योंकि जो व्यक्ति शादी के लिए तैयार था अब वो मना कर रहा है, कंफ्यूज हो गया है, तो ख़राब तो है। लेकिन आपके बीच में थर्ड पार्टी आई है, लेकिन उस थर्ड पार्टी को इतना महत्व वो नहीं देंगे अगर आप थोड़ा सा अपने अंदर बदलाव कर लें। वो चाहते हैं कि ईगो ना दिखाएं आप, तो ये कहीं ना कहीं आपको देखना होगा। फिर यहाँ पर स्थिति ये भी है कि जो लोग नो कांटेक्ट में हैं उनकी अगर हम बात करें तो जो लोग नो कांटेक्ट में हैं उनकी बहस बहुत होगी, लेकिन वो कांटेक्ट में आने की संभावना उनकी ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, जो लोग कांटेक्ट में आएंगे यानी कि आपके पार्टनर अगर आपकी लाइफ में वापस भी आ जाएं तो भी यहाँ पर 99% चांस बनते हैं कि वो उनकी कोई ना कोई वजह है जिस वजह से वो आपको वापस मिल रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो भी आप, आपके साथ लॉयल नहीं है। इस चीज़ की गारंटी है, वो लॉयल नहीं रह सकते हैं। वो किसी और के साथ में भी अब हैं, लेकिन वो पूरी तरह से नहीं है।
फिर बात करते हैं मैरिड लाइफ की। मैरिड लाइफ में आपके दोनों के बीच में स्थितियां थोड़ी बहुत बहस की होंगी, खर्चों की वजह से झगड़े होंगे, खर्चों की वजह से बहस होगी। ये खर्चों की वजह से ही लड़ाइयाँ ज़्यादा दिखती हैं। फिर ये लड़ाई जो है थर्ड पार्टी की वजह से भी, लेकिन ये थर्ड पार्टी कोई और नहीं है, फैमिली है। मैरिड लाइफ में ये फैमिली ही थर्ड पार्टी है और आपके पार्टनर की हेल्थ ख़राब हो जाए और आपकी फैमिली उसको टॉर्चर करे और उसमें आप अपनी फैमिली का सपोर्ट करें, ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा दिक्कत कर सकती हैं कि तुम तो बीमार ही बनी रहती हो हमेशा, ऐसी चीज़ें कि इनकी तो बीमारियों में ही इतना पैसा लगता है, तो बहुत ज़्यादा उन्हें टॉर्चर करना, टोने देना, वो कहीं ना कहीं आपकी फैमिली का रोल होगा उसमें और इस वजह से स्थितियाँ ख़राब होंगी। दोनों की फैमिली का रोल हो सकता है, लेकिन यहाँ पर स्थितियाँ ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही हैं मैरिड लाइफ में भी, नेगेटिव हैं। लेकिन पॉजिटिव स्थिति ये भी है कि आपके पार्टनर का अटैचमेंट आपके प्रति बढ़ेगा, तो कोई तीसरा व्यक्ति वो चीज़ नहीं है कि वो आपको चीट करें, ऐसा कुछ नहीं है। अब बात करते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की। तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ज़्यादा खर्चे करेंगे, हद से ज़्यादा खर्चे करेंगे और आपको हो सकता है कोई ऐसा व्यक्ति भी मिल जाए ऐसे अफेयर में जो बहुत ज़्यादा आपके ऊपर पैसा लुटाए और आप पैसे के लालच में उस व्यक्ति की तरफ चले जाएं। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कोई भी लालच आपको बुरी स्थिति में फंसा सकता है। लेकिन यहाँ पर रिश्ता आपका अच्छा ही दिखता है, परेशानियाँ ऐसी कुछ नहीं है। आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा एक दूसरे से बहुत अटैचमेंट, बहुत प्यार, बहुत सारी स्थितियाँ रोमांटिक रहने वाली हैं और विदेश यात्रा हो सकती है या विदेश यात्रा की प्लानिंग भी हो सकती है। यहाँ तक कि स्थितियाँ बहुत ज़्यादा खास बनेंगी और आपको पार्टनर फाइनेंशियली सपोर्ट करेंगे, जिससे आपको बहुत ज़्यादा उनसे अटैचमेंट बढ़ जाएगा, एहसान की वजह से उसके साथ में रिश्ता आपका जुड़ जाएगा। अब जानते हैं उपाय। उपाय उपाय क्या करना है आप? उपाय में इस महीने सबसे ज़्यादा कि आप रुद्राभिषेक करवा लें। रुद्राभिषेक नहीं करवा सकते हैं तो आप साधारण उपाय करें कि एक तांबे का, पीतल का, चांदी का, कांसे का कोई भी पात्र लेकर के उसमें सादा जल भर करके और उसमें थोड़ा सा आपको गिलोय का रस, इससे आपकी ऊर्जा शांत होगी। भगवान भोलेनाथ को गिलोय की थोड़ी सी बेल आप घिस करके या गिलोय की जड़ कूट करके उसमें डाल करके थोड़ा सा गिलोय का रस मिला करके, गिलोय का आपको रस मिला करके शिवलिंग पर जाकर चढ़ाना है उस जल को और ओम नमः शिवाय का जप करना है या गायत्री मंत्र का जप करना है मन में।
इससे आपका महीना अच्छा हो जाएगा। जो आपके अंदर नेगेटिविटी, चिड़चिड़ापन, ओवर थिंकिंग और इस रिलेशनशिप में जो थर्ड पार्टी, फैमिली प्रॉब्लम, जो भी चीज़ें हो रही हैं वो नहीं होंगी। तो इसलिए ये उपाय जरूर कर लें। अब जानते हैं तीन राशियों के नाम। पहली राशि है मेष राशि। अगर इस राशि का पार्टनर है तो आपके लिए महीना अच्छा रहेगा। दूसरी राशि है सिंह राशि, सिंह राशि का है तब भी महीना बहुत अच्छा रहेगा। और तीसरी धनु राशि, अगर धनु राशि का पार्टनर है तब भी आपके लिए महीना लकी रहेगा। तो दोस्तों यह था आपका लव राशिफल। अगर आपको यह लव राशिफल पसंद आए इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अगर आप जानना चाहते हैं जॉब, करियर इत्यादि से रिलेटेड अपना राशिफल, तो आप हमारे दूसरे चैनल एस्ट्रोलॉजर अतुल त्रिपाठी पर जाकर के अपना लव, अपना करियर राशिफल देख सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।